देखिएगा, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो ITBP है दोस्तों, Indo Tibetan border police force है, उसमें जो वैकेंसीज निकली हुई हैं 29 वैकेंसीज हैं। कितनी है दोस्तों? 29 वैकेंसीज है। अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ कंडीशन अलग अलग है। तीन अलग अलग टाइप की यहाँ पर वैकेंसीज हैं, ठीक है। कौन कौन सी हैं? एक है दोस्तों एसआई की, दूसरी है ASI की, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, और तीसरी है हेड कांस्टेबल की। एसआई के लिए आपका जीएनएम होना जरूरी है, आपने जीएनएम का कोर्स कर रखा हो ट्वेल्थ के बाद। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए आपने डी फार्मा कर रखा है ट्वेल्थ के बाद, तब आप आराम से फॉर्म फिल कर सकते हैं। वहीं हेड कांस्टेबल के लिए दोस्तों आपके लिए ज़रूरी है कि आपने एएनएम का कोर्स कर रखा हो। तो अगर आपके पास ये एलिजिबिलिटी है तब तो ये वीडियो आपके लिए है, बिल्कुल इसको लास्ट तक देखिएगा किस तरीके से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद ये तीन सर्टिफिकेट होने आपके पास जरूरी हैं। ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज हैं, फीस अलग अलग होने वाली है। बाकी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को ही फीस पे करनी है। एसआई के लिए दो सौ रुपये है और यहाँ पर सिंपल मैं बता दूँ ASI के लिए और कांस्टेबल के लिए सौ रुपये होने वाली है। बाकी एससी, एसटी, फीमेल कैंडिडेट के लिए जीरो रुपये फीस होने वाली है। और ये वैकेंसीज दोस्तों ग्रुप सी में आती है, non gazetted non ministerial vacancies हैं ये, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर अगर वैकेंसीज की बात कर लें तो सब इंस्पेक्टर में दस वैकेंसीज हैं, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में यहाँ पर पाँच वैकेंसीज हैं और हेड कांस्टेबल में केवल चौदह वैकेंसीज हैं। कैटेगरी का डिवाइडेशन भी आप देख सकते हैं चेक करके। फॉर्म फिल करने के लिए आप डायरेक्टली वेबसाइट पे भी जा सकते हैं या सरकारी रिजल्ट से भी सीधे यहाँ पर रोल, रोल आउट कर सकते हैं जा करके, या फिर recruitment dot I T B P police dot N I C पर सीधा आप लॉगिन कर सकते हैं। पे जो होने वाला है देखिएगा, pay scale and other allowances जो आपको मिलने वाले हैं वो सब सेवन्थ पे वाले आपको मिलेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर लेवल अलग अलग होगा। अगर आप एसआई के लिए हैं तो लेवल सिक्स होगा आपका, इसकी जो सैलरी होगी पैंतीस चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक होगी। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की उनतीस दो सौ से लेकर के बयानवे तीन सौ तक होगी। हेड कांस्टेबल की सैलरी यहाँ पर पच्चीस हज़ार दो सौ से लेकर के इक्यासी हज़ार तक होने वाली है। और भी काफ़ी सारे अलाउंसनेस आपको मिलने वाले हैं, टी ए डी ए वगैरह। एलिजिबिलिटी देखिएगा यहाँ पर क्लियरली मेंशन करके दे रखी है। मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल और मैक्सिमम एज आपकी तीस साल होनी चाहिए। और एज का जो क्राइटेरिया होगा वो अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग देखा जाएगा। अट्ठाईस सात दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग ही आपकी डेट जो आपकी एलिजिबिलिटी है एज की वो कैलकुलेट की जाएगी। अब देखिएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं। यहाँ पर सब इंस्पेक्टर की बात कर रहे हैं, किसकी दोस्तों? सब इंस्पेक्टर के लिए स्टाफ नर्स जिसको कहा जाएगा, तो टेन प्लस टू आपने कर रखा हो, उसी के साथ में दोस्तों आपने जी एन एम का कोर्स कर रखा है तो आप आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और प्रेफरेंस मिलेगा अगर आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तब। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए मिनिमम एज बीस साल है और मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल है यहाँ पर। उसी के साथ में एज का जो क्राइटेरिया वो सिंपल अट्ठाईस सात दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग किया जाएगा। बस यहाँ पर जो चेंज कर दिया गया है, आपने डी फार्मा कर रखा हो, ठीक है। अगर आपने जीएनएम नहीं कर रखा है तो डी फार्मा कर रखा है तो आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर फार्मासिस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। हेड कांस्टेबल के लिए अगर आपको अप्लाई करना है then आपने एएनएम कर रखा हो तब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। आगे जो एज का रिलेक्शन है वो एज पर नॉर्म्स के अकॉर्डिंग चलेगा, तीन साल का और पाँच साल का, यानी कि ओबीसी को तीन साल का, एससी को पाँच साल का जो रिलेक्शन मिलता है वो मिलेगा ही मिलेगा आपको, ठीक है। इकोनॉमिकल वीक वर्ड का जो मिलेगा वो आपको अलग मेरिट बनेगी उसकी, तो आपको पता ही है। बाकी फिजिकल स्टैंडर्ड्स की बात की जाए तो यहाँ पर हाइट देखिएगा, मेल कैंडिडेट की एक बासठ है और फीमेल कैंडिडेट की एक पचास है।
एक बासठ पॉइंट फाइव आप मान के चल सकते हैं मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और जो कैंडिडेट दोस्तों अलग से हैं उनके लिए मेल कैंडिडेट की ठीक एक पैंसठ मांगी गई है, देखिए, ठीक है, और एक पचास के आसपास। Candidate filling in the categories of Garhwal, Kumaon, इस तरीके से अगर कोई है तो उसके लिए जो हाइट्स का क्राइटेरियाज है वो अलग अलग है। अदर स्टेट का जो यूनियन टेरिटरीज स्टेट्स हैं उनके लिए अलग से क्राइटेरियाज है, एक सत्तर एक पचास के हिसाब से है, ठीक है। मिनिमम हाइट और बिलोंग टू शेड्यूल, यानी कि ये एस सी एस टी के लिए था यह वाला, ये वाला दोस्तों कुछ स्टेट का था, और अदर कैंडिडेट जो जनरल वगैरह के लिए हैं उसके लिए सब एक सत्तर एक पचास और अस्सी पचासी करके यहाँ पर दे रखा है। फीमेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बाकी हाइट आपको देखनी पड़ेगी। हाइट के लिए दोस्तों for state of union territories मतलब जनरल जो हाइट है वो एक सत्तावन है लड़की इसकी। उसी के साथ दोस्तों जो अलग है लद्दाख, यानी कि कुछ ऐसे एरिया से बिलोंग करते हैं जैसे कि मथरास है, candidate belong to state Assam, Himachal Pradesh, Kashmir region से बिलोंग करते हैं, एक पचपन है। और जो कैंडिडेट नॉर्थ ईस्टर्न से बिलोंग करते हैं एक बावन के आसपास होगी। तो ये हाइट का क्राइटेरिया दे रखा है दोस्तों। उसी के साथ में मिनिमम जो मेडिकल स्टैंडर्ड्स है वो ये दे रखा है, यानी कि आपका, ठीक है, सारी चीज़ें आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। अगर आपको और भी ज़्यादा डिटेल जाननी है तो आप कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं। Thank you for watching.